हेलो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आशीष गौतम के साथ adda247 हमारे इसी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे नाइनटीन्थ ऑफ मई की मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज। आप लोगों से गुजारिश रहेगी वीडियो को मैक्सिमम जितना आप लोग शेयर कर सकते हैं मेरे भाई शेयर करना स्टार्ट करेगा। फिर हम लोग यहाँ पर डिटेल में स्टडी करेंगे कैसे यहाँ पर हम लोग चीजों को लेकर चलने वाले हैं। ओके भाई, फाइनली साउंड इज ओके, एक बार जरा देख के बताइए। Finally sound is okay. So guys session start करते हैं। हम लोग जनवरी कंप्लीट कर चुके हैं, फरवरी कंप्लीट कर चुके हैं, ये मार्च चल रहा है हम लोगों का, ऑलमोस्ट, uh, मार्च भी कंप्लीट होने को आ गया है। ज़्यादा से ज़्यादा एक क्लास और है इसके बाद, जो कि दो होंगी जिसमें हम लोगों का मार्च भी कंप्लीट हो जाएगा। फिर हम लोग अप्रैल पे आ जाएंगे। ओके, और मई तो हम लोग morning seven A M current affair session से कंप्लीट करें। तो सुबह सात बजे का सेशन तो आपके लिए मैंडेटरी है, और जिनको प्रीवियस कवर करना है उनके लिए ये सेशन है। इसके अलावा वॉरियर सेवन पॉइंट जीरो बैच की आज मेरी तीसरी क्लास है। जिन्होंने मेरे भाई क्लासेस मिस कर दी हैं, प्लीज आज जाके इस बैच में एनरोल करा लीजिए। ये मेरा बैच है वॉरियर सेवन पॉइंट जीरो, फोर्टीन्थ ऑफ मई से स्टार्ट हुआ है। इसके प्राइस को रिड्यूस करके नाइन नाइंटी पर ले आए हैं। ओके, आप लोगों के लिए आज सस्ता ही है। तो जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, adda247 एप्लीकेशन इंस्टॉल करो। एप्लीकेशन में वॉरियर सेवन पॉइंट जीरो बैच सेलेक्ट करो, और बैच सेलेक्ट करने के बाद व्यू ऑफर में, ओके, एप्लीकेशन में स्टोर में जाना, वॉरियर बैच ज्वाइन करना, SBI Clerk के नाम से मिलेगा, warrior batch for SBI clerk pre plus mains के नाम से मिलेगा, बट वो वॉरियर सेवन पॉइंट जीरो ही है। वो SBI PO, SBI clerk, RRB PO, RRB clerk, IBPS PO, IBPS clerk, सभी को मैं बहुत हेल्प करने मिल जा रहा है आपको। जाते ही मेरे भाई इसमें व्यू ऑफर में जाके कोड लगाना ऐप से Y one six eight, okay, seventy eight percent discount मिल जाएगा आपको। तीन क्लासेस हो चुकी हैं मंडे, मतलब अभी तक मेरी इसमें दो क्लासेस हुई हैं, तीसरी जो क्लास होगी वो लाइव रहेगी, तो हो चुकी है वो रिकॉर्डेड मिल जाएगी। क्लियर डन? आज जाके तुरंत की तुरंत एनरोल कराना मेरे दोस्त। सेशन स्टार्ट करते हैं हम लोग फटाफट से। बस तुम लोगों को एक काम करना है, इस वॉरियर बैच में आज जाके एनरोल कराना है। जिनके पास Bank Maha Pack है उनको ये सब मिलेगा, और जिन्होंने Bank Maha Pack की मेंबरशिप ले रखी है, जिन्होंने Bank Maha Pack की मेंबरशिप ले रखी है उनको भी ये बैच मिलेगा, और जिन्होंने अभी तक नहीं लिए जाके ले लेना। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। रिकॉर्डेड सेशन रहता है इन सभी में। ये Bank Maha Pack है, वन ईयर की वैलिडिटी है, ये मेंबरशिप है, इसमें सारे बैंक और इंश्योरेंस एग्जाम कवर होंगे। थ्री एट फाइव जीरो का पड़ेगा, इसमें भी कोड लगा सकते हो वाई वन सिक्स एट, तुम्हारे भाई का कोड है वाई वन सिक्स एट। ओके, चलो अब बढ़ते हैं आज के पहले सवाल पे, ध्यान से सुनिएगा।
Asset Reconstruction Company India Limited has announced appointment of whom as its chief executive officer and managing director. फटाफट बताइए मेरे भाई। SBI Clerk एग्जाम पोस्टपोन हो गई है, स्मार्ट इंडिया अगर पोस्टपोन हो या ना हो, जो डेडलाइन पहले की दी थी उन्होंने या टेंटेटिव डेट दी थी एग्जाम की, उसी के अकॉर्डिंग खुद को प्रिपेयर रखो, समझ रहे हो। अगर पोस्टपोन होती है तो हम लोग आलस में आ जाएंगे, बिल्कुल कतई ऐसा नहीं करना। जो डेडलाइन है, टेंटेटिव डेट है प्रीलिम्स की, उसके अकॉर्डिंग प्रीलिम्स प्रिपेयर करो, और जो मेंस की उसके अकॉर्डिंग मेंस प्रिपेयर करो, ओके ठीक है। तो भाई asset reconstruction company India limited ने किसको अपना मुख्य कार्यकारी अधिकारी और प्रबंध निदेशक के रूप में अपॉइंटमेंट की घोषणा की है? तो ये पल्लव मोहपात्रा, पल्लव महापात्रा, ये नाम याद रखना, पल्लव महापात्रा, क्लियर। चलो नेक्स्ट आगे, world most powerful super computer Fugaku is ready for use, it is which country's super computer? दुनिया का सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटर फुगाकू उपयोग के लिए तैयार है, ये किस देश का सुपर कंप्यूटर है? तो भाई साहब ये जापान का। तो वर्ल्ड का जो सबसे, मतलब कह सकते हैं कि वर्ल्ड का powerful, most powerful super computer Fugaku Japan. UK ने कोलैबोरेशन किया है, यूके ने अभी कोलैबोरेशन किया है माइक्रोसॉफ्ट के साथ एक वर्ल्ड का मोस्ट पावरफुल सुपर कंप्यूटर बनाने के लिए। लेकिन अभी वर्तमान में बात करें तो जापान का है सबसे most powerful super computer. Okay, which day is observed as the Pi Day? Pi Day किस दिन मनाया जाता है? तो भाई साहब पाई डे मनाते हैं फोर्टीन्थ ऑफ मार्च को। ओके, ये अपने लिए इंपॉर्टेंट है, पाई डे मतलब फोर्टीन्थ ऑफ मार्च। क्लियर भाई? एक नंबर में डेज से क्वेश्चन आते हैं। मैंने आप लोगों को बताया कि डेज की मैं लिस्ट कंप्लीट करा चुका हूं, जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल की। तो जिन्होंने अभी तक ये कंप्लीट नहीं करी है, आप लोगों को यूट्यूब पर सर्च करना है इंपॉर्टेंट डेज ऑफ जनवरी 2021 बाय आशीष गौतम, या जनवरी डेज, जनवरी 2021 डेज बाय आशीष गौतम, सर्च कर लेना मेरे भाई। ऐसे फरवरी के, मार्च के और अप्रैल के आपको टॉप पर मिल जाएगी वीडियो, 15-15 मिनट के सेशन है, उसी के कमेंट बॉक्स में PDF मिल जाएगी। इन सेशन से कंप्लीट करना, PDF तो काम आएगी लेकिन सेशन से इनको सुनना एक दो बार, आपको सारे डेज याद हो जाएंगे। ओके नेक्स्ट मेरे भाई, FICCI and Boston Consulting Group, FICCI and Boston Consulting Group, Boston Consulting Group and FICCI have unveiled India FinTech a US 100 billion US dollar opportunity report. एक India FinTech a 100 billion US dollar opportunity report is released by BCG. BCG मतलब बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप और फिक्की ने मिलकर अभी एक रिपोर्ट जारी की है, India FinTech a US dollar 100 billion opportunity report. By which year, किस वर्ष तक इंडिया की जो फिनटेक इंडस्ट्री है इसकी वैल्यू जो है, वैल्यू है वो 150 टू 160 बिलियन यूएस डॉलर हो जाएगी। किस वर्ष तक मेरे भाई इसकी वैल्यू 150 160 बिलियन यूएस डॉलर हो जाएगी। एग्जैक्ट इंपॉर्टेंट बनेगा ये, मतलब ये इंपॉर्टेंट बनेगा, एग्जैक्ट आंसर क्वेश्चन यही बन सकता है आपके एग्जाम में।
So guys answer 2025, 2025 तक। Okay, Sahitya Akademi award is a literary honour in India. Who will be conferred in English? किसको इंग्लिश में प्रदान किया जाएगा for his and her book When God is a Traveller? Okay, Sahitya Akademi पुरस्कार भारत में एक साहित्यिक सम्मान है, किसे उनकी पुस्तक When God is a Traveller, okay, When God is a Traveller के लिए अंग्रेजी में सम्मानित किया जाएगा? सो गाइस आंसर बनेगा अरुंधति सुब्रमण्यन। अरुंधति सुब्रमण्यन को, अरुंधति सुब्रमण्यन को When God is a Traveller जो उनकी इंग्लिश बुक है इसके लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। क्लियर भाई? नेक्स्ट, अगला, साहित्य अकेडमी अवार्ड हिंदी में किसको दिया जाएगा 2014, ये जो टोकरी में दिगंत थेरी गाथा 2014 इस बुक के लिए। इंग्लिश क्लियर है, अरुंधति सुब्रमण्यन को When God is a Traveller के लिए दिया जा रहा है टोकरी में दिगंत थेरी गाथा 2014। ओके, टोकरी में दिगंत थेरी गाथा 2014 इस बुक के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड हिंदी में किनको दिया जा रहा है, किनको दिया जा रहा है? ओके, वेल डन मेरे दोस्त अनामिका, ये नाम आपको याद रखना, अनामिका। ओके, नेक्स्ट, अगला चिल्ड्रन बुक जिसका नाम है Prince with Paint Brush, the story of Raja Ravi Varma is written by whom? Prince with a Paint Brush the story of Raja Ravi Varma नामक पुस्त-, नामक बच्चों की पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? इस पुस्तक के ऑथर कौन है? भाई साहब शोभा थरूर श्रीनिवासन। शोभा थरूर श्रीनिवासन, इनके द्वारा एक किताब लिखी गई है, इसका नाम है Prince with Paint Brush. Okay, Prince with Paint Brush the story of Raja Ravi Varma. Okay, next, fencer Bhavani Devi, तलवारबाज Bhavani Devi has script history by becoming first fencer from India to qualify for the Tokyo Olympic. Fencer Bhavani Devi ने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करके भारत की ओर से पहली फेंसर बनकर इतिहास रच दिया। And she is from which state? हो सकता है सवाल यूँ भी पूछ ले कि Bhavani Devi is related to which sport, तो ये फेंसिंग से संबंधित है, तलवारबाजी से संबंधित है। ओके, दूसरा, who has become first fencer to qualify for Tokyo Olympic? First fencer, तो आंसर बनेगा यहां पर भवानी देवी। तीसरा question, she is from which state? So guys answer बनता है तमिलनाडु। ओके, तमिलनाडु, ये नाम याद रखना है। Next, veteran batter Mithali Raj has become first women cricketer to complete 7000 ODI run. तो अनुभवी बल्लेबाज मिताली राज जो कि राजस्थान से हैं, 7000 वनडे रन पूरे करने वाली पहली महिला क्रिकेटर बन गई हैं। और ओवरऑल ये अगर हम लोग देखें तो ये तो वनडे की बात हो रही है, ओवरऑल ये पहली भारतीय हैं जिन्होंने 10,000 रन भी कर लिए टोटल वनडे में, टी ट्वेंटी में, टेस्ट में मिला के। विश्व में दूसरे नंबर की हैं जिन्होंने 10,000 रन किए हैं, भारत में पहले नंबर की जिन्होंने 10,000 रन किए हैं, और 7,000 वनडे रन करने वाली भी पहली ही हैं। भारतीय कप्तान ने अपने किस मैच में 7000 रन के मील के पत्थर तक पहुंची हैं? The Indian skipper has reached 7000 run milestone in her which match? किस मैच में ये यहां पर पहुंची हैं?
फटाफट बताइए दोस्त। Question in Saraswat bank, okay चलिए बहुत बढ़िया, आंसर बनेगा यहां पर ऑप्शन नंबर 4 213, 213वें मैच में। किसमें? 213वें मैच में। Mumbai has won Vijay Hazare trophy title 2021 by defeating Uttar Pradesh. Vijay Hazare Trophy is related to cricket, Vinoo Mankad Trophy is related to cricket, Ranji Trophy is related to the cricket. ये, ये समझना पड़ेगा, ओके। विजय हजारे ट्रॉफी 2021 का जो टाइटल था ये मुंबई के नाम रहा था और मुंबई ने उत्तर प्रदेश को हराकर ये टाइटल अपने नाम किया। Who was the player of the match? Oh my God, Uttar Pradesh को हराकर मुंबई ने विजय हजारे ट्रॉफी 2021 का खिताब जीता। प्लेयर ऑफ द मैच कौन था? प्लेयर ऑफ द मैच कौन था? वेल डन मेरे दोस्त, आंसर है यहां पर आदित्य तारे। आदित्य तारे, इन्होंने शतक लगाया था, सेंचुरी लगाई थी। Next, Mumbai City FC has secured its maiden Hero Indian Super League title by defeating ATK Mohun Bagan at the Fatorda Stadium. Mumbai City FC ने फतोर्दा स्टेडियम में, मुंबई सिटी एफसी ने फतोर्दा स्टेडियम में एटीके मोहन बागान को हराकर अपने पहले हीरो इंडियन सुपर लीग खिताब को जीत लिया है, या इन्होंने हराकर अपना पहला हीरो इंडियन सुपर लीग खिताब जीता। सवाल यहां पर यह है कि इस दौरान गोल्डन बूट अवार्ड किनको दिया गया था? गोल्डन बूट अवार्ड से किनको सम्मानित किया गया? भाई यह एगोर अंगुलो, एगोर अंगुलो, ओके। तो ये एटीके मोहन बगान को हराकर मुंबई सिटी एफसी ने Hero Indian Super League title अपने नाम किया। फटोर्दा स्टेडियम में फाइनल रहा और गोल्डन बूट दिया गया एगोर अंगुलो को, ओके, एगोर अंगुलो को। क्लियर है? वन मिनट मेरे भाई। Next, which state has celebrated Phooldevi festival? यार ये तो मैं तुम लोगों को अभी सुबह 7 बजे वाले सेशन में कवर कराए पूरे के पूरे फेस्टिवल जितने भी हैं। फूलदेई फेस्टिवल किसका है? उत्तराखंड का, ठीक है, उत्तराखंड का फूलदेई फेस्टिवल, ओके, ये याद रखना, Phooldevi festival Uttarakhand, okay. Next आगे, centre has reconstituted an advisory committee to chalk out a plan for studying the mythical Saraswati river for next two year. आने वाले 2 सालों में सरस्वती रिवर के बारे में, जो एक पौराणिक सरस्वती रिवर है उसके बारे में स्टडी करने के लिए एक कमेटी, एक एडवाइजरी कमेटी बनाई है। और इस एडवाइजरी कमेटी के चेयरमैन का नाम क्या? What is the name of the chairman of this advisory committee? So guys answer है प्रहलाद सिंह पटेल। प्रहलाद सिंह पटेल, क्लियर है, प्रहलाद सिंह पटेल। नेक्स्ट देखना, Ministry of Commerce and Industry ने अभी हाल फिलहाल अनाउंस किया एक portal, dedicated portal to digitally facilitate investor. जो इन्वेस्टर हैं इनको सहायता करने के लिए डिजिटल तौर पर एक portal Ministry of Commerce and Industry के द्वारा बनाया गया है, इसको लॉन्च किया गया। इसका, इसका नाम क्या है? इसका नाम है आत्मनिर्भर निवेशक मित्र। आत्मनिर्भर निवेशक मित्र, प्लीज फोकस करना, आत्मनिर्भर निवेशक मित्र। क्लियर? क्या कर रहे हो गुरु?
शेयर वेयर नहीं करोगे क्या? 800 बच्चे तो तुमने हाल पहुंचा दिए मात्र 13 मिनट में, और इसके बाद कैसे ठंडे पड़ोगे? जल्दी जल्दी शेयर करना स्टार्ट करो मेरे भाई, जल्दी जल्दी, ठीक है। देखो आज है वॉरियर 7.0 की तीसरी क्लास। वॉरियर के प्राइस रिड्यूस करके 990 कर दिए हैं, तो जिनको भी Financial Awareness पढ़ना है मेंस के लिए, ओके, 10 से 15 क्वेश्चन आपको यहाँ मिलेंगे, आपके इंटरव्यू में भी हेल्प करेगा मेंस को क्रैक करने में। तो ये वॉरियर 7.0 बैच है, वॉरियर टारगेट SBI के नाम से आपको मिल जाएगा। ये प्री प्लस मेंस उसमें लिखा होगा, 7.0 ही है। आज जाके एनरोल कराओ, एप्लीकेशन से जाके इसको सेलेक्ट करना, Y168 कोड लगा देना मेरे दोस्त। 3 बजे से क्लास है मेरी, 3 टू 5, गलती से मिस मत कर देना, गलती से इसे मिस मत करना। आज प्राइस रिड्यूस करा दिए, 990 पर है ये। नेक्स्ट देखो, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अभी एक वर्चुअल समिट किया था with prime minister of Finland. Finland के जो ये प्रधानमंत्री, इनका नाम क्या है दोस्त? जो ये हैप्पीनेस इंडेक्स है, ओके, हैप्पीनेस इंडेक्स, इसमें भी फिनलैंड टॉप पर है। चैंडलर इंडेक्स करके आया था अभी, चैंडलर इंडेक्स मेरे भाई, उसमें भी यहां पर फिनलैंड टॉप पर रहा है। ये दोनों ही इंडेक्सेस आपको याद रखने हैं। फिनलैंड के प्रधानमंत्री का नाम क्या है? What is the name of the prime minister of Finland? Okay, तो एक रहा था Chandler good government index India 49, दूसरा फ्रीडम, ये सॉरी गुड गवर्नमेंट इंडेक्स 49 और टॉप किया फिनलैंड ने, इंडिया 49 रहा था। हैप्पीनेस रिपोर्ट की बात करते हैं, हैप्पीनेस रिपोर्ट में भी इंडिया, हैप्पीनेस रिपोर्ट में भी फिनलैंड टॉप पर रहा था और इंडिया उसमें 139th प्लेस पे रहा। ओके, तो Chandler good government index India 49, happiness report India 139, और दोनों में हैप्पीनेस में और गुड गवर्नमेंट इंडेक्स में दोनों में फिनलैंड ने टॉप किया। फिनलैंड के प्रधानमंत्री के साथ मोदी जी का समिट रहा था। फिनलैंड के प्रधानमंत्री का नाम है सना मरीन। ओके, सना मरीन, ये नाम याद रखना है। कैपिटल इसकी है हेलसिंकी, करेंसी यहां पर यूरो चलती, यूरो या मुद्रा चलती है। Next, office of economic adviser, देखो ये है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स, सॉरी हाँ, ministry of commerce and industry, commerce and industry ministry के तहत department for promotion of industry and internal trade है। Department for promotion of industry and internal trade, इसके तहत ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर है जो कि डब्ल्यूपीआई, आज सुबह 7 बजे ही पढ़ाया हम लोगों ने, होलसेल प्राइस इंडेक्स जारी करता है। अब सवाल यह है कि फरवरी महीने में होलसेल प्राइस इंडेक्स कितना था? 4.17%, ठीक है, 4.17%। There are how many manufactured product under WPI? तो डब्ल्यूपीआई में जो टोटल आर्टिकल है, टोटल आर्टिकल, टोटल आर्टिकल ये आपके 617 है, प्राइमरी आर्टिकल 117 है, फ्यूल एंड पावर ये 16 है, और मैन्युफैक्चर्ड जो प्रोडक्ट है इट इज 564, 564 ये आपको याद रख के चलना है, 564। Next, what is the name of Padma Shri awardee Kathakali artist who has passed away?
तो पद्मश्री से सम्मानित कथकली कलाकार का नाम क्या है जिनका निधन हो गया? तो भाई ये है चेमनचेरी कुन्ही रमन नायर। Chemancheri Kunhi Raman Nair is is a Padma Shri awardee Kathakali artist who has passed away recently. Next year union budget में ये एग्जाम का क्वेश्चन रहा है आपका, एग्जाम का भी हाल फिलहाल। यूनियन बजट 2020-21, अभी वाला बजट नहीं, 21-22, 20-21 पिछले साल की बात हो रही है। राखी गढ़ी को अभी आइकॉनिक साइट के रूप में तब्दील किया जाएगा। ये हरियाणा के हिसार डिस्ट्रिक्ट में है। निम्न में से कौन कौन है जिनको आइकॉनिक साइट के तौर पर तैयार किया जाएगा? तो टोटल मिलाकर पांच हैं। तो इसमें एक है आपका आदिचल्लनूर, तमिलनाडु में है, असम के शिवसागर को, गुजरात के धौलावीरा को और उत्तर प्रदेश के हस्तिनापुर को, प्लस हरियाणा के हिसार डिस्ट्रिक्ट में राखी गढ़ी, इन पांचों को आइकॉनिक साइट के रूप में तब्दील किया जाएगा। इसे याद रखना, ये एग्जाम का क्वेश्चन बन चुका है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। National vaccination day is celebrated every year on which day? राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय vaccination day, national vaccination day, राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस 16 मार्च को ऑब्जर्व करते हैं। Okay, Who has become first ever batsman to score 3000 run in a T20 international? कौन T20 इंटरनेशनल में 3000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं? विराट कोहली। विराट कोहली ये ग्रेट लर्निंग के ब्रांड एम्बेसडर हैं, ग्रेट लर्निंग के ब्रांड एम्बेसडर हैं, ये वीवो के ब्रांड एम्बेसडर हैं विराट कोहली, और 3000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए हैं। किसमें? टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में। Okay, who has been appointed as the Director General of Central Reserve Police Force? CRPF का डायरेक्टर जनरल किनको बनाया गया है? तो भाई साहब ये है कुलदीप सिंह। कुलदीप सिंह को सीआरपीएफ का डायरेक्टर जनरल बनाया गया। Kuldeep Singh has been appointed as the Director General of CRPF. CRPF के director general Kuldeep Singh. Okay Gaurav, ये सुबह सात बजे में current affairs कवर हो रहा है ना, warrior batch financial awareness related, उससे रिलेटेड कॉन्सेप्ट डिस्कस करने हैं जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन बनाते हैं। Okay, who has been named director general of National Security Guard? किसको राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड के महानिदेशक के रूप में नामित किया गया है? तो यह है M A Ganapathy. M A Ganapathy has been appointed as the director general of National Security Guard. NSG के डायरेक्टर जनरल का नाम है M A Ganapathy. What is the name of president of Inter Parliamentary Union? ये भारत में आए थे। अंतर संसदीय संघ आईपीयू के डायरेक्टर जनरल कौन है? आईपीयू के डायरेक्टर जनरल कौन है? इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन के डायरेक्टर जनरल कौन है?
Where is the headquarter of Inter-Parliamentary Union? Where is the headquarter of Inter-Parliamentary Union? So guys, Geneva. Geneva में इसका हेडक्वार्टर है, स्विट्जरलैंड के जिनेवा में। गवी का हेडक्वार्टर भी स्विट्जरलैंड के जिनेवा में रिसेंट में न्यूज में रहा। इसके अलावा stop TB partnership board, stop TB partnership board, इसका मुख्यालय भी जिनेवा में, और आईपीयू इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का मुख्यालय भी जिनेवा में। Duarte Pacheco, Duarte Pacheco is the president of inter parliamentary union. Next, union cabinet ने अभी हाल फिलहाल एक डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन बनाया है फॉर फाइनेंसिंग, मतलब बनाने के लिए अनाउंसमेंट कर दिया, ओके, क्लियरिंग दे दी है। तो union cabinet has clear the setting up of development finance institution for financing long-term infrastructure development project of the country. What is the initial capital of this DFI, Development Finance Institution? So guys, answer is 20,000 crore. बीस हजार करोड़ रुपए is the initial capital of DFI, Development Finance Institution, और जिसको बनाने किसके लिए, किस पर्पस के लिए बनाया जा रहा है, जो long term infrastructure and development project है उनकी फाइनेंसिंग के लिए। ओके, एक बुक है जिसका नाम है my life in full work family our future. My life in full, my life in full work family our future is authored by whom? Indra Nooyi. Indra Nooyi की ये मेरे भाई लाइफ के ऊपर एक किताब है, my life important, my life in full work family our future, work family our future, okay, work family and our future. Clear भाई? ठीक है, नेक्स्ट आगे, six India Brazil South Africa, IBSA मतलब India Brazil South Africa women forum की मीटिंग रही थी, ये छठी मीटिंग थी। What is the name of president of Brazil? Brazil के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? तो गाइस आंसर है Jair Bolsonaro. Jair Bolsonaro is the name of the president of Brazil. Scott Morrison Australia के पीएम है, ऑस्ट्रेलिया के। बोरिस जॉनसन यूके के पीएम है। सना मैरिन ये फिनलैंड की प्राइम मिनिस्टर हैं। सिरिल रामाफोसा बताना कहाँ के, क्या ये साउथ अफ्रीका के हैं? यस और no. Jair Bolsonaro is a president of Brazil. Clear guys? Next, ICC slapped 8 year ban on UAE cricketers. दो क्रिकेटर हैं जिनके ऊपर आईसीसी ने प्रतिबंध लगाया है और दोनों का नाम है Mohammad Naved and Shaman Anwar Butt. Mohammad Naved and Shaman Anwar Butt. Okay, clear है ये? Next, DV Sadananda Gowda, I am to hide myself one minute. DV Sadananda Gowda जो कि minister of chemical and fertiliser है, इन्होंने इलेवेंथ इंडिया कैम 2021, ओके, इसका उद्घाटन किया। इसका विषय क्या है, इसका थीम क्या है? इसका थीम है India global manufacturing hub for chemical and petrochemical. मेरे लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है थीम। जो ये ब्रिक्स है, ब्रिक्स समिट।
जो ब्रिक्स समिट है इसका जो थर्टींथ एडिशन है 2021 वाला, इसको इंडिया होस्ट करेगा। ओके, इसको इंडिया होस्ट करेगा। क्लियर है? Credit discipline and credit from formal institution, credit discipline and credit from formal institution, इसकी बात करते हैं ये। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी एक फाइनेंशियल लिटरेसी वीक मनाया था 8 फरवरी से लेके 12 फरवरी तक, 8 फरवरी से लेके 12 फरवरी तक। और इस लिटरेसी वीक था, इसकी थीम थी credit discipline and credit from formal institution, credit discipline and credit from formal institution, इसको भी याद रखना आपको। ओके, चलो नेक्स्ट गाइज 1.5 रिक्वायर्ड सेशन को शेयर कर दीजिए हर जगह। अरे वाह, ये हमारे संतोष सर होंगे या तो शुभम सर होंगे। ओके चलो बहुत बढ़िया मेरे दोस्त, दोस्त शेयर वेयर कर दो। देखो आप डिमांड आ रही है यहाँ पर 1500 प्लस करने की, देखो मुझे उम्मीद कम है तुम लोग यहाँ पर 1500 नहीं आते हो, ठीक है, लेकिन फिर भी मेरे भाई अगर कर दो यहाँ पर, ठीक है, दिल मांगे मोर अगर हो जाएगा तो मेरे भाई ये दिल बोले हड़प्पा। ओके चलो, Vinoo Mankad trophy is related to which sport? Vinoo Mankad trophy किस खेल से संबंधित है? So guys it is related to the cricket. तो अभी हम लोगों ने कितनी देखी, रणजी ट्रॉफी देखी, ओके ठीक है, तो ये भी आपकी क्रिकेट से संबंधित है। जितनी भी मैं आपको पढ़ा रहा हूं सारी ये अभी तक हम लोगों ने देखी है क्रिकेट से संबंधित है। ओके, ना करूं शेयर <laughs> राहुल कुमार, कोई बात नहीं मेरे दोस्त। According to latest data published by International Monetary Fund IMF, India's forex reserve has become world fourth biggest with 580.3 billion US dollar. Which country is largest forex reserve with 3349.30 billion US dollar? तो ये है चाइना। तो चाइना का लार्जेस्ट मतलब फॉरेक्स रिजर्व के मामले में चाइना टॉप पर है और इंडिया जो है वो वर्ल्ड का फोर्थ लार्जेस्ट या बिगेस्ट रिजर्व अपने पास रखता है। इंडिया का 580.3 बिलियन यूएस डॉलर। क्लियर है भाई, इसे याद रखना है। लॉन्ग जंपर मुरली श्री शंकर, इन्होंने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लिया। नेशनल रिकॉर्ड रहा 8.26 मीटर का in the Federation Cup senior national athletic championship जो कि पटियाला में रही थी। मतलब पटियाला में आयोजित Federation Cup senior national athletic championship में 8.26 मीटर के नेशनल रिकॉर्ड के साथ लॉन्ग जंपर मुरली श्री शंकर ने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई कर लिया। He is from which state? He is from which state guys? He is from Kerala. Okay, ये कहां से है? केरल से है, केरल। ओनम फेस्टिवल, ओनम और मकर विलक्कू, ओनम एंड मकर विलक्कू, ये दो केरल के फेस्टिवल है, Onam and Makar Vilakku. Okay, International Boxing Association announce that Asian Boxing Championship 2021 will be hosted by which country? तो भाई साहब आंसर है यहाँ पर इंडिया। यार लेट मी चेक, क्योंकि एएस अभी एक जो इवेंट है वो दुबई में शिफ्ट हुआ है, तो मुझे एक देखना है, तो क्वेश्चन नंबर 32 का भी होल्ड पे रखना, ओके होल्ड पे रखना है इसको।
यहां पर आते हैं, International Shooting Sport Federation Shooting World Cup 2021 doctor Karni Singh shooting range Delhi में शुरू हुआ था। Where is the headquarter of ISSF? International Shooting Sport Federation का मुख्यालय कहां पर है? So guys, where is the headquarter of International Shooting Sport Federation? जो वर्ल्ड कप अभी डॉक्टर करनी सिंह शूटिंग रेंज में शुरू हुआ था दिल्ली में, तो ये जर्मनी के म्यूनिख में, जर्मनी के म्यूनिख में इसका मुख्यालय। Okay, next, which country is the first country in Central America to be certified malaria free by WHO? अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कौन सा देश है जो कि मलेरिया मुक्त प्रमाणित हुआ है, या मलेरिया मुक्त प्रमाणित होने वाला मध्य अफ्रीका अमेरिका का पहला देश कौन सा है जो कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने अभी अनाउंस किया है? So guys, it is El Salvador. El Salvador, ये नाम याद रखना, अल सल्वाडोर, ठीक है, El Salvador. Next, who has been appointed chairman of Stop TB Partnership Board? इसी का मुख्यालय तो जिनेवा में है। स्टॉप टीबी पार्टनरशिप बोर्ड के चेयरमैन कौन बने हैं? तो ये हर्षवर्धन साहब, हर्षवर्धन, क्लियर है, Harshvardhan. Next, who has been appointed director general of military operation? किसको सैन्य संचालक संचालन महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? यह है B S Raju. B S Raju has been appointed as the director general of military operation. DGMO कौन बने? B S Raju, B S Raju. Recycling heroes is the theme of global recycling day. It is observed on which day? Recycling heroes global recycling day का विषय है, यह किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्त ये प्रत्येक वर्ष 18 मार्च को मनाते हैं। तो ग्लोबल रिसाइकलिंग डे 18 मार्च, इसका थीम है recycling heroes, recycling heroes. Okay, which city is world most polluted city in 2020 according to IQ Air? Swiss group जो है आईक्यू एयर, उसके अनुसार 2020 का जो वर्ल्ड मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है वो कौन सा रहा है? तो ये रहा था हॉटन चाइना। इंडिया का जो था वो गाजियाबाद था, इंडिया का फर्स्ट था ये गाजियाबाद था। ओके, फर्स्ट मतलब कैपिटल सिटी सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड कौन है वो ये है। राजधानी नई दिल्ली में भाई सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड, और वैसे भारत में सबसे पॉल्यूटेड सिटी गाजियाबाद है, और विश्व में सबसे ज्यादा पॉल्यूटेड वो हॉटन चीन, हॉटन चीन। ओके, एक बुक इसका नाम है battle ready for twenty first century is edited by whom? Battle ready for twenty first century नामक पुस्तक किसके द्वारा संपादित की गई है? तो ये ए के सिंह और नरेंद्र कुमार। बुक एंड ऑथर को तो गलती से स्किप नहीं करना, ए के सिंह और नरेंद्र कुमार, ए के सिंह नरेंद्र कुमार। किन्ने eleventh national sub junior women hockey championship title अपने नाम किया है झारखंड को हराकर सिमडेगा एस्त्रफ हॉकी स्टेडियम में? तो ये रहा था हरियाणा। हरियाणा ने झारखंड को हराकर eleventh national sub junior women hockey championship title अपने नाम किया था। और ये रहा था कहां पर? Simdega astroturf hockey stadium. Okay, Total number of basic bank account under Pradhanmantri Jan Dhan Yojana. Pradhanmantri Jan Dhan Yojana के तहत आपको पता होना चाहिए मेरे भाई, basic saving bank deposit account open किए जाते हैं बीएसबीडीए। कुल मिलाकर ये 42 करोड़ टोटल ओपन हो चुके हैं, जिसमें टोटल अमाउंट डिपॉजिटेड है 139864 crore rupees. What is the age limit for availing overdraft facility? इसके तहत ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी अवेल करने के लिए ओवरड्राफ्ट जो मिलता है पीएमजेडीवाई में वो टेन थाउजेंड रुपीज का, दस हजार रुपए की ओडी की फैसिलिटी यहां पर दी गई है। तो ये जो लिमिट है, वो जो एज लिमिट है कि 18 से 65 वर्ष का व्यक्ति ही जो कि इस योजना में एनरोल कराया हुआ है वही ओडी के लिए एलिजिबल बनेगा। Okay, which state government has announced to implement CM Chiranjeevi Yojana? बस आप इतना याद रखिए, सीएम चिरंजीवी योजना किससे रिलेटेड है? तो भाई ये हेल्थ इंश्योरेंस से रिलेटेड है। प्रत्येक फैमिली को 5 लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस दिया जाएगा। और सीएम चिरंजीवी योजना किस स्टेट ने लॉन्च करी? It is launch by the Rajasthan. ठीक है, इंदिरा रसोई योजना भी इसी के राजस्थान की, और सीएम चिरंजीवी योजना भी राजस्थान की है। Okay, Indian naval landing craft utility L fifty eight जो कि आठवां और लास्ट शिप है landing craft utility mark four class का। तो landing craft utility mark four class का आठवां और आखिरी शिप जिसका नाम है L C U L fifty eight, इसको अभी कमीशन किया गया है इंडियन नेवी में, पोर्ट ब्लेयर अंडमान निकोबार आइलैंड। इसको बनाया किसने? It is built by whom? It is built by whom? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। बना कौन रहा है ये एग्जामिनर पूछ रहा है। आरबीआई का जो एग्जाम रहा था असिस्टेंट का, उसमें पूछा गया था। ठीक है, GRSE garden reach ship builders engineers limited, जिसका मुख्यालय कोलकाता में, इसके द्वारा इसे बनाया गया। ओके, जॉन पॉम्बे मगुफुली, ये इनका निधन हो गया। He was the president of which country? तो गाइज ये थे प्रेसिडेंट तंजानिया के, जिसकी कैपिटल है मेरी दो दो माँ, मेरी दो दो माँ, ठीक है, डोडोमा। और करेंसी यहाँ शिलिंग चलती है, मुद्रा यहाँ शिलिंग चलती है। ठीक है, डोडोमा कैपिटल, करेंसी शिलिंग चलती तंजानिया। जॉन पॉम्बे मगुफुली यहाँ के राष्ट्रपति थे और इनका हाल फिलहाल निधन हो गया। ये रहा overall session, I hope clear रहा होगा मेरे भाई। इसे कंप्लीट करिएगा। कल फिर दोबारा मुलाकात करेंगे सुबह 7 बजे और फिर मेरे भाई 12 बजे। लेकिन उससे पहले इतना समझ लीजिए कि जिन्होंने अभी तक इस बैच की एक भी क्लास नहीं लगाई है, प्लीज जाइए। अगर 50 में से मिनिमम 40 चाहिए तो जरूरी है वॉरियर 7.0 बैच को कंप्लीट करना। आज ही जाके इस बैच को कंप्लीट करिए। कंप्लीट financial awareness का ये बैच है, बिल्कुल जीरो से पढ़ाऊंगा, इंग्लिश हिंदी जैसे अभी पढ़ा रहा हूं मेरे भाई वैसे ही पढ़ाऊंगा। PDF इंग्लिश हिंदी दोनों में मिलेगा कंटेंट। और इंपॉर्टेंट बात यह है, इस बैच को अगर आपने कंप्लीट कर लिया तो फिर आपको मेंस तक, इंटरव्यू तक financial awareness रिलेटेड कोई डाउट नहीं रहेगा। कर इनरोल करने के लिए आपको adda247 एप्लीकेशन पे जाना है या फिर adda247 डॉट कॉम पे जाना है। ठीक है, दोनों में से कहीं भी जाइएगा। वॉरियर बैच 7.0 बैच सेलेक्ट करना, SBI Clerk के नाम से मिल जाएगा।
कोड लगाना अपने भाई का Y one six eight, seventy eight percent discount मिलेगा ऐप पे, और वेब पे 77 है तो ऐप से परचेज करना, वहां कॉइन का ऑप्शन होगा तो टोटल 78 है। सिंपल समझो, adda247 एप्लीकेशन में जाओ, वॉरियर 7.0 बैच सेलेक्ट करो, वाई वन सिक्स एट कोड लगाओ, फायदा उठाना। इसके प्राइस को रिड्यूस करके 990 कर दिया गया है। तो आज 3 से 5 में मेरी क्लास है, गलती से स्किप मत कर देना, जुड़ना। हर एक क्लास की रिकॉर्डिंग भी मिलेगी, दो क्लासेस हो चुकी है, एक इंट्रोडक्शन की, एक और उस क्लास को देख सकते हो अभी जाकर मेरे दोस्त, तो देख लो, बढ़िया रहेगा। अदरवाइज मेरे दोस्त 3 बजे वाली क्लास में जरूर जुड़ना, बाकी रिकॉर्डिंग बाद में देख लेना। ओके, राधे राधे दोस्तों, क्लियर होगा। Bank Maha Pack मेंबरशिप है, अगर मेंबरशिप लेना चाहते हो तो समझ लो ये जितने बैचेस हैं मेरे ऑल फैकल्टी के, ऑल फैकल्टी की all classes, all bank batches, all foundation batches, मतलब जितने भी बैंक एग्जाम, जितने भी इंश्योरेंस एग्जाम, उन सभी का prelims, mains, descriptive, interview, test series, सब कुछ कवर होगा आपका इस Bank Maha Pack में। ये Bank Maha Pack कंप्लीट है, इसमें लाइव क्लासेस भी रहेंगी जिसमें आपकी वीडियो कोर्सेज भी रहेंगे, टेस्ट सीरीज भी है, ई बुक्स भी हैं, सभी फैकल्टी के सभी बैचेस जो हो चुके हैं वो, जो रनिंग में है वो, और जो आने वाले एक साल में वो सारे मिलेंगे सभी फैकल्टीज के। सेम प्रोसेस वही है, एप्लीकेशन पे जाना है, Bank Maha Pack 1 ईयर का सेलेक्ट करना है, कोड लगा लेना Y one six eight. Okay, I hope clear होगा। राधे राधे दोस्तों, कल मुलाकात करते हैं सुबह 7 बजे।